दुनिया जितनी खुबसूरत दिखती है उतनी रोचक भी है जिनके बारे में आप शायद ही जानते होंगे दुनिया में ऐसे कई फैक्ट्स हैं जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगे कि आखिर पहले कभी हमने इस बारे में क्यों नहीं सोचा ऐसे ही फैक्ट्स लेकर हम आपके लिए आते हैं हमारे खास प्रोग्राम फैक्ट्स में तो चलिए शुरू करते हैं आज के रोचक फैक्स का सलसिला पुल के बीच में क्यों होता है गैब अपनी रोजमरा की जिन्दगी में हम अकसर किसी ना किसी पुल से गुजरते हैं लेकिन हमारा ध्यान इस और शायद ही जुआता है कि कोई पुल सड़क की तरह एक समान क्यों नहीं होता है पुल को अलग-अलग हिस्तों में बनाया जाता है हम देखते तो हैं लेकिन इस बात तो नजर अंदास कर देते हैं कि आखिर ऐसा क्यों होता है ये कोई डिजाइन का हिस्सा नहीं बलकि इसके पीछे साइंस है क्योंकि जुआ पुल में लगी सामगरी, कंक्रीट और स्टील आदी गर्म होते हैं तो ये फैलते हैं और जुआ ठंडे होते हैं तो सिकुर जाते हैं गर्मी के मौसम में अगर पुल घर्म हो जाता है तो ये फैलने की कोशिश करते हैं इसलिए अगर पुल में कोई ग्याप नहीं होगा तो ये आलग अलग दिश्वाओं में जुटने की कोशिश करने लगेंगे ये जोड पुल को फैलाने और कॉंट्रक्ट करने की अनुमती देते हैं इन गाप के बिना पुल तूट सकता है क्योंकि पुल आमतोर पर कंक्रीट और स्टील से ही बनाया जाता है उसी तरह सर्दी के मौसम में पुल थंडा हो जाएगा तब ये सुकरने की कोशिश करेगा और पुल तूट कर खुद पर खुद सीधा होने की कोशिश करने लगेगा इसलिए पुल्स के बीच में ग्याप दिया जाता है बटन के बगयार कपडों के दुनिया बेरंगा आखिर कहां से आया बटन दुनिया भन में हर्श रक्षिस शॉट पहनता है शायदी कोई ऐसी शॉट हो जुसमें बटन ना हो ज्यारते परिधान बटन के बगयार नहीं बनते कई सवाल होते हैं कि शॉट में बटन क्यों लगाय जाते हैं बटन बोल की होते हैं लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आखिर ये बटन आई कहां से वैसे यो फग्र करने वाली बात है कि इसका विश्कार कई और नहीं कि हमारे ही देश में हुआ था वो भी आस से 2000 इसा पूर्व ये वो जमाना था जब नई चीज़े हुई इससे पहले काई बार इसकी इस्तमाल के उलेक मिलते हैं जैसे सिंदु घाटी सबिता में इसका उलेक मिलता है मोहन जोडर की खुदाई में इस बात के सबूत मिले हैं इत्यास खारों का माना है कि इनका प्रयोग 2000 इसा फूर्व में किया गया होगा हरपवासी आभूशड के तौर पर इसका प्रयोग करते होंगे और तब ये पत्थर और लकडी से बनाए जाते हो 3. खून लाल तो नसे नीली क्यों देखती हैं शरील में कई सारी चीज़े असी होती हैं जुन पर आप कभी बहुत कंग गौर करते हैं क्या आपने कभी अपने हाथों की नसों को देखा है जो कभी नीली दिखती हों अब आप सोचेंगे कि जब खून का रंग लाल होता है तो नसे हमें नीली क्यों दिखती हैं इनसों में हमेश्वा लाल खून ही दौरता है आपको जब चोट लगती है कटा या छुलता है तब आपको इनी नसों में से खून निकलता हुआ दिखता है फिर ये नसी हमेश्वा नीली या जौमनी रंग की क्यों होती है इसका सीधा सा जवाब ये है कि खून का रंग हमीश्वा ही लाल होता है लेकिन ये लाल रंग के शेड में होगा ये निर्भर करता है आपके खून को मिलने वाली ऑक्सीजन पर आम टोपर ये धारना होती है कि जिस खून में ऑक्सीजन की मात्रा जादा होती वो जादा लाल होता है और ज लग अलग रिजन होते हैं किसी तरल के जमने का मतलब उसके अड़ों का आपस में जुड़कर ठोसा कर लेना होता है तब ही तरल पदार्तों का अपना अलग हिमांक होता है हिमांक उस तापमान को कहा जाता है जिस पर कोई भी पदार्त जम कर तरल से ठोस में बदल जाता है समाने तोर पर पानी का हिमांक 0 Degree Centigrade होता है हमारे घरों में पाये जुआने वाले फ्रिज का अतापमान 0 S3 Degree Celsius तक रहता है वहीं डीफ फ्रीजर का अतापमान माइनस 10 से माइनस 30 Degree Celsius रहता है अब चराब का हिमांक माइनस 114 Degree Celsius होता है इसलिए विस्की हमारे ड्रीफ फ्रीजर में नहीं जम पाती है दूसरे शब्दों में कहें तो श्राब को जमाया तो जास सकता है लेकिन उसके लिए हमें ऐसे फ्रीजर के जरूरत होगी जिसका तापबान माइनस 15 डिग्री सेलसियस तक हो नमबर फाइफ हम खुद को नहीं कर पाते गुदगुदी दूसरों को करने पर ही क्यों आती है हसी वैग्यानिकों के मताबिक अगर आप इंसानी दिमाग के रहसियों के बारे में कुछ जानना चुआते हैं तो आपको अपने हाथों से खुद को गुदगुदाने की कोशिश करनी होगी इससे आपको कुछ नहीं होने वाला आप किसी दूसरे से कहें कि वो आपको गुदगुदा है आपको अपनी और बढ़ते हुए हाथों को देखकर ही हसी आने लगेगी यूनिवर्सिटी ओफ लंडन की सारा जैन ब्लेक मोर ने अध्यान में बताया कि दिमाग अ आप खुद को गुदगुदी करने की कोशिश करेंगे तो आपको कुछ नहीं होगा तो ये थे आज के कुछ खास फैक्स ऐसे ही और खास फैक्स लेकर हम फिर हाजर होंगे तब तक के लिए देखते रहें सी निउस भारत नमस्कार